नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं दाल पूड़ी और खीर, जिसे बनाना बेहद ही आसान है और बेहद ही टेस्टी बनता है। तो हमारे वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो अब हम चलते हैं, या पहले लेते हैं चना दाल और इसके बाद जीरा और इसके बाद लहसुन, उसके बाद लाल मिर्च, उसके बाद गोलकी, उसके बाद थोड़ा सा कटा हुआ अदरक। तो पहले लेते हैं हम दूध और करवा चावल और चीनी और किशमिश और एक छोटी इलायची। अब इसके बाद हम लेते हैं दूध को पहले गर्म कर लेते हैं। लो फ्लेम पर पहले दूध को गर्म कर लेंगे हम। इसके बाद हम गर्म करके उसके बाद दो कप पानी को गर्म करेंगे। ये देखिए हमारा पतीला चढ़ा हुआ है। अब डालेंगे हम दो कप पानी। पानी को पहले हम गर्म करेंगे पानी में उबाल आने तक। ये देखिए हमारा पानी जो है गर्म हो रहा है। अब देखिए पानी गर्म हो चुका है, इसमें हम चावल डालेंगे। हमने लिया है दो सौ ग्राम गोविंद भोग चावल खीर बनाने के लिए। ये देखिए हमने चावल डाल दिया है। चावल में हल्का हल्का उबाल आ रहा है। अब इसको चावल को हम अच्छे से मिलाएंगे और इसे अच्छे से लो फ्लेम पर पकाएंगे। खीर बनाने के लिए हम जब भी ले तो कच्चे चावल ही ले और गोविंद भोग चावल ले, जिससे बहुत ही टेस्टी बनता है। ये देखिए हमारे चावल में उबाल आ रहा है धीरे धीरे। अब इसको हम हिलाते रहेंगे जो हमारे चावल चिपके नहीं। देखिए चावल में उबाल आ रहा है। देखिए चावल का कलर जो है चेंज हो रहा है। ये देखिए हम चावल को पकाते रहेंगे इसी तरह लो फ्लेम पर। देखिए हमारा चावल जो है पक चुका है। अब इसमें हम दूध डालेंगे और लो फ्लेम पर ही रखेंगे, क्योंकि दूध बाहर आने लगेगा और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए दूध का कलर जो है चेंज हो गया है और हमारा खीर जो है धीरे धीरे पक रहा है। लो फ्लेम पर पकाएंगे। इसमें डालेंगे हम किशमिश। ये देखिए एक बड़ी इलायची हमने डाल दिया है, जिसे हम निकाल लेंगे बाद में। देखिए हमारा इलायची जो है फूल चुका है, तो हम इसे निकाल लेंगे, काली इलायची, बड़ी इलायची। अब देखिए अब इसको हम अच्छे से पकने देंगे लो फ्लेम पर, ज़्यादा हाई ना करें। इसमें देखिए चीनी डालेंगे हम। अब चीनी को भी डालकर अच्छे से देखिए मिक्स करेंगे। पहले हम देखिए मिक्स कर रहे हैं चीनी को, जो गल जाएगा हमारा चीनी। देखिए देखिए हमारा कलर जो है चेंज हो रहा है। मिक्स करेंगे इसी तरह, जो चीनी हमारा चपके नहीं नीचे। देखिए लो फ्लेम पर ही पकाएंगे, ज़्यादा हाई नहीं करेंगे। देखिए और चेंज हो रहा है और गाढ़ा भी हो रहा है। देखिए हमारा गाढ़ा हो चुका है। देखिए खीर जो है गाढ़ा हो चुका है। इसको हम अच्छे से पकाएंगे गाढ़ा होने तक। देखिए हमने इलायची पाउडर जो है डाल दिया है इसमें। अब हमारा खीर जो है गाढ़ा हो चुका है। ये देखिए खीर जो है हमारा कलर चेंज हो रहा है। किशमिश देखिए किस तरह से फूल गया है। देखिए ये हमारा खीर जो है देखिए अच्छा से पक गया है। और देखिए इसका कलर जो है देखिए कितना टेस्टी बना है, किस तरह दिख रहा है। देखिए पूरा गाढ़ा हो चुका है हमारा खीर। देखिए ये देखिए, ये देखिए हमारा किशमिश जो है पूरा फूल चुके हैं। देखिए ये देखिए किस तरह से टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है।
जब भी बनाएं गोविंद भोग के चावल में ही बनाएं खीर। देखिए कितना अच्छा पक गया है। देखिए इसका फ्लेवर जो देखिए कितना अच्छा आया है। इसको लो फ्लेम पर हम अब हम चना दाल लेंगे और दो कप पानी डालेंगे। पकने तक इसमें हम दो कप पानी डालेंगे। देखिए इसमें हमने चना दाल डाल दिया है, दो कप पानी भी हम इसमें ऐड किए हैं। और देखिए इसको हम पकने देंगे, अच्छे से मिला देंगे, जो हमारा चना दाल चिपके नहीं, हम अच्छे से मिला लेंगे। देखिए हमारा चना दाल जो है पक रहा है। जब तक इसमें दाबने से देखिए चिपक जाए, देखिए कि हमारा एक बार चेक कर लीजिए इसमें। देखिए हमने हल्दी डाल दिया है और तो हम हल्दी को अच्छा से मिलाएंगे। और उसको उतारने से पहले एक बार आप चेक कर लें कि चना दाल पका है या नहीं। देखिए चना दाल जो है हमारा पक चुका है। देखिए देखिए हम अच्छे से मिला देंगे हल्दी को, जो इसमें कलर आ जाए। देखिए हल्दी हमने चना दाल सींचने के समय ही डाल दिया है। अब हमारा चना दाल जो है पक चुका है, तो इसको हम अच्छे से पका लेंगे। अब देखिए पक के हमारा चना दाल जो है रेडी हो चुका है। अब हम देखिए हमने पानी से अलग कर लिया है चना दाल को। आप चाहे तो मिक्सर में पीसे या सिलोटे पर पीसे। देखिए हमने पीस लिया है। पीसने के समय पानी को नहीं डालें, सूखा ही पीसें, वरना हमारा गीला हो जाएगा चना दाल। ये देखिए गीला होने के बाद नहीं बन पाएगा। ये देखिए देखिए किस तरह हमने पीस लिया है। बारीकी से पीसना है, मैं ही पीसना है इसको, पानी नहीं डालना है। देखिए हमने पीस लिया है और मसाले के भी सूखा ही हमने पीसा है। देखिए इस तरह से। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे, सरसों का तेल दो चम्मच और एक चम्मच जीरा डालेंगे। देखिए इस तरह से हमने एक चम्मच जीरा को डाल दिया है और इसे गोल्डन फ्राई होने तक जीरा को भून लेंगे अच्छे से। देखिए ये देखिए हमारा जीरा जो है इसका कलर जो है चेंज हो रहा है। अच्छे से इसको मिला लेंगे। देखिए ये हमारा जीरा जो है भून जा रहा है, भून चुका है। इसमें हम मसाला को डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। देखिए ये हम मसाला डाल दिया है हमने और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए हमने मसाला डाल दिया है, इसमें नमक भी हम स्वाद अनुसार डाल देंगे। हमने नमक डाल दिया है और इसे अच्छे से चलाते रहेंगे, वरना हमारा मसाला जो है चिपक जाएगा। देखिए कल मसाले का कलर चेंज हो रहा है। जब भी मसाला डाले उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल दीजिए अलग से। हमने चना दाल में भी हल्दी डाला था। ये देखिए जब भी हल्दी डाले थोड़ा कम डालें। ये देखिए हमारे मसाला में थोड़ा सा हम पानी इसको भूनने के लिए डालेंगे। देखिए ये देखिए हमारा इससे क्या होगा कि हमारा मसाला जो है अच्छे अच्छे से पक जाएगा। पानी डालने के बाद देखिए हमने भून लिया है इसमें। अब हम चना दाल पीसा हुआ था उसको हम इसमें डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे और भूंजेंगे, जैसे चना की दाल जो हमने पीस के रखा है चिपचिपा वो बारीकी से अलग हो जाए। देखिए हमने चना दाल को अच्छे से मिलाएंगे। इस देखिए पूरे मसाले को जो है मिक्स करेंगे अच्छा से, जो बारीकी से पूरे अच्छे से मिलाएँगे। देखिए इस तरह से मिला लेंगे। जो चना दाल आपस में चिपका हुआ है, जो अलग अलग पाउडर के जैसा हो जाए। देखिए हमने चना दाल अच्छे से मिला रहे हैं हम, इसी तरह आप भी मिलाएं। देखिए इस तरह से मिला रहे हैं। देखिए ये हमारा चना दाल जो है, जो चिपका हुआ था, देखिए अलग हो रहा है। देखिए कैसे धीरे धीरे अलग हो रहा है। देखिए आपस में चिपकेगा नहीं। देखिए इस तरह से सुखा ले इसका पानी। देखिए अब हम उसको थाली में थोड़ा सा अलग करेंगे ठंडा करने के लिए। देखिए जब ठंडा हो जाए तभी दाल पूड़ी आप बनाएं। देखिए इस तरह से हम निकाल लेंगे और हाफ के जी आटा लेंगे। देखिए ये हमने हाफ के जी आटा ले लिया है और अच्छे देखिए आप हाफ के जी आटा हमने ले लिया है और इसमें एक कप पानी हम डालेंगे और आटा को अच्छे से मिलाएंगे। देखिए ये हमने आटा को मिला देंगे इस तरह। देखिए किस तरह हमने आटा को सान लिया है अच्छे से, इसका जो अच्छे से इसका लोई बने, एकदम सॉफ्ट आटा सानना है, नरम आटा। और ये देखिए हमारा चना दाल जो है, जो एक दूसरे में चिपका हुआ नहीं है, बारीकी से अलग हो चुका है। देखिए एकदम। तो इस तरह से आटा को लोई को लेंगे। देखिए इस तरह से हम बनाएंगे एक बॉल और देखिए इस तरह से हम फिर गड्ढा करेंगे इसमें। देखिए इसे हमने गड्ढा कर लिया है और इस तरह से उसमें हम फिर गड्ढे में डालेंगे चना दाल और इस तरह से उसका लोई बनाएंगे। ये देखिए इसको बनाना बेहद ही आसान है। इस तरह से आप बनाएं। ये देखिए, देखिए हमने बॉल बना लिया है। ये देखिए चिपटा कर लिया है हमने। अब देखिए इसे हम हल्के हाथों से इसको हम बेलेंगे, ज़्यादा बड़ा ना करें, मीडियम साइज रखें। इस तरह से हम बेल लेंगे और तवे पर इसको सेकेंगे। देखिए ज़्यादा हाई फ्लेम पर ना सेकें वरना जल जाएगी। ये देखिए हमारा रोटी जो है पक रहा है दाल पूड़ी। इस तरह से ही आप पकाएं और देखिए इसको देखते रहें। देखिए इस तरह से हम उलाटेंगे। देखिए किस तरह से इसका फ्लेवर आया है, कलर जो है देखिए किस तरह से आया है। देखिए ये देखिए हम सरसों का तेल ही इसमें यूज करेंगे। अगर आपको पसंद है तो आप बटर या घी भी लगा सकते हैं। तो देखिए हमने सरसों का तेल इस तरह से लगाया है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और कलर भी आता है। ये देखिए किस तरह से हमारा दाल पूड़ी जो है, देखिएगा किस तरह से खिलेगा इस पर। देखिएगा कितना अच्छा इसका कलर आया है। दोस्तों आप इसी तरह बनाएं और बनाकर अपने घर में बच्चों को खिलाएं, बड़ों को खिलाएं। देखिए किस तरह से आ रहा है इसमें फ्लेवर। देखिए इसका कलर देखिएगा किस तरह से खिलेगा, ये बहुत ही अच्छा खिलता है। इसको तवे पर बनाएं या पेन में भी आप बना सकते हैं। देखिए इस किस तरह से बना रहे हैं हम, इसी तरह से बनाएं। देखिए हमारा कितना अच्छा दाल पूड़ी जो है खिल के रेडी हो चुका है। बहुत ही सॉफ्ट बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। ये देखिए किस तरह से हमने सेक लिया है। देखिए ये देखिए इस तरह से दूसरे भी हम इसी तरह से बनाएंगे। ये देखिए किस तरह से हमने बना रहे हैं। देखिए इसमें हम सरसों का तेल इस तरह से लगाएंगे। देखिए किस तरह से आप इसका फ्लेवर आ रहा है, इसका कलर जो है कितना अच्छा है। ज़्यादा हाई फ्लेम पर ना पकाएं ना, वरना जल जाएगी। अब देखिए हम इसको परोसेंगे। यह हमारा दाल पूड़ी खीर बनकर रेडी है और हम परोस रहे हैं। ये देखिए हमारा खीर जो है इसमें किशमिश कितना अच्छा खिल रहा है, फूल गया है। अब ये देखिए हमारा दाल पूड़ी। ये देखिए कितना अच्छा बना है। तो हमारे वीडियो को देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों इसको शेयर करें और बहुत ही देखिए कितना टेस्टी बना है। देखिए देखिए हमारा खीर जो बन के और दाल पूड़ी रेडी है। देखिए किस तरह दिख रहा है। देखिए बहुत ही सॉफ्ट बना है और बहुत ही टेस्टी। आप एक बार देखो इसको हम कितना लचीला और कितना सॉफ्ट और नरम है। ये देखिए हमारा कलर, देखिए हमारा रोटी जो है बन के कितना अच्छा रेडी हुआ है। एक बार आप भी टेस्ट करें, इसको बनाएं, हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और सब में शेयर करें। ये देखिए।